इस डिजाइन को मैंने आधा कंप्लेट कर लिया है और मुझे आधा भी और बनाने देखिए इसमें बहुत सुंदर साइड डिजाइन आया है यहां पर येलो कलर और यहां ग्रीन कलर है तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं येलो का जो पतियां है येलो की प जो पांच फंदे हैं वो मैंने ग्रीन से लिये हैं और जो पांच है वो मैंने ब्लू से लिये यहां पर मुझे ग्रीन कलर का डिजाइन देना था इसलिए सबसे पहला फंदा मुझे ग्रीन का लेना है तो अब हम क्या करते जाएंगे जब इस तरह से आप फंदे डालेंगे 30 फंदे आप यलो के डालेंगे और एक green एक blue एक green एक blue जब आप ये फंदे डालेंगे तो फिर उसके बाद यापका design शुरू हो जाएगा नहीं तो आप अगर एक एक नहीं डाल सकते तो पहले सारे blue के लिए लिजिए और फिर बाद में एक blue एक green आप ऐसे भी कर सकते हैं नहीं तो आप इस तरह से भी ले सकते हैं तो अब देखिए आगे आपको क्या करना है हमें ये जो green एक फंदा है हमें यहां से ये दो फंदे करने है अभी ये हमारे पास एक फंदा है अभी हम इसको दो फंदे कर लेंगे तो पहला फंदा मुतार लेते हैं और जो दूसरा फंदा हमारा ब्लू का है इसको भी हमें ग्रीन का करना है इसको भी हम ग्रीन का कर लेंगे तो फंदे हमारे ग्रीन होगे और इस फंदे को हम कर लेंगे ब्लू इसको फिर दुबारा से करना है ग्रीन इसे करना है ब्लू यह जो ब्लू है वह ग्रीन करदो और जो ग्रीन है वह ब्लू करदो जब यलो का स्टार्ट हो जाएगा तब वहाँ पे देखिए आपको क्या करना है देखिया अब ये जो फंदे हैं ये देखिये पांच ही लेने हैं आपको ग्रीन और पांच ही ब्लू हमारे जो ब्लू के हैं एक दो तीन चार ये पांच वा फंदा हमारा ये ग्रीन और ये जो एक यलो का फंदा है ये हम ले लेंगे एक ब्लू से और फिर इसको धागे को खींच के हमें ये लेना है यलो से बाकि सारे जो फंदे हैं वह हम यलो ही बुन लेंगे लास्ट तक ऐसे ही बुनते हुए चले जाएंगे लास्ट में हम पहुँच गए है बुनते बुनते और यहां पे हमारे जो दो फंदे हैं इनको हमें ऐसे ही छोड़ना है और यहीं से हम धागे को टर्न कर लेंगे यहीं ओर यह आगे है Multi तरफ तो इसमें जो डिजा Gegen जैसे है वैसे हमें बून नहीं है इसमें फंदें ना तो बढ़ाने है Green Blue नहीं करने है जो Green Green है Green ही बूननन जो Blue है वो Blue ही बूनन ऑए इसमें छेटेनonta Yes देखेsemble, जो Blue है, वो Blue के धागे से हम बूनेंगे इसे हम आगे कर लगते हैं, क्रॉस कराके फिर ब्लू को पीछे करेंगे और अब ग्रीन धागे से आपको बुनना है फिर हम ब्लू से करेंगे फिर हमें ग्रीन धागा लेना है, ग्रीन से बुनना है यानि कि जो फंदा जैसा है वो हमें वैसे ही बुनते वो चले जाना है इसमें हमें ना तो कोई फंदा बढ़ाना है और नहीं फंदा घटाना है यह देखें हमारी सलाई कम्प्लेट होगी अब फिर हम आगे उल्टी तरफ और फिर से हमारा यहां से जो डिजाइन है वो यहां से शुरू हो जाएगा अब हमें यह दो फंदे हैं अब हमें यह तीन फंदे बनाने हैं पहला फंदम उतार लगते हैं दूसरा हम बुन लेंगे और तीसरा भी हमें ग्रीन ही बनाना है यह बन गया और इसे हम ब्लू इसे हम फिर से ग्रीन इसे हम blue यह फिर से green यह फिर से blue यह हमारा green यह हमारा blue यह हो जाएगा green और हम इसको बुर लेंगे एक yellow को blue से यह हमारा तो कहने का मतलब कि आप समझ ही गए होंगे यहां से हमें हरे फंदे बढ़ाते हुए चले जाने है और यहां से हमें blue फंदे बढ़ाते हुए चले जाने है और पीछे से करके हमें दो दो फंदे छोड़ते हुए चले जाने है जब इस तरह से दो दो फंदे करके हमारे सारे फंदे छुट जाएंगे पिर उसके बाद हम इसको बढ़ाते हुए चले जाएंगे यानि कि जो हमने डिजाइन अब इधर बढ़ाया था वो हम वापस से इधर लेते हुए चले जाएंगे तो मैं यह complete कर लेती हूँ फिर उसके बाद आपको बताते हुए कि आगे हमें क्या करना है यह देखे वियोर्स यह मैंने बना लिया है यह हमारे यलू के 30 फंदे थे अब यहां पर हमारे 20 फंदे हैं दो-दो के जो हमने छोड़े हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस यहां दो, यहां तक हमें छोड़ना है और उसके बाद लगबगए जो ग्रीन फंदे हैं यहारे 11 है और यह जो ब्लू के 5 है और बीच में 4 फंदे हैं हमारे ग्रीन के है अब जैसे हमने यहां पर यह बढ़ाते हुए चले गए थे एक, यह बढ़ते हुए से बुना था अब इधर की तरफ बढ़ते हुए चले जाएंगे जो एक एक yello color आएगा मतलब yellow के साथ जो blue आयेगा मतलब yellow को हमें yellow color में change करते हुए चले जाना तो ये चो design ने हमारा इस तरफ बढ़ते हुए चले जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं कै से करना है देखिए आपको ये जो green बिल्दा फंदा है ये समय ने कि अहीं पदर लेते हैं और देशाल ने डाओकि कुह है और परदेश बिल्द यह रीक्राइक है जो इधर के तरफ देजाइन को बढ़ाना है तो हम ये जो green है इसे हम करेंगे blue और ये जो blue है से करेंगे green इसे हमें लेना है blue से ये फिर हमें green ये blue फिर blue को green जो green है उसे blue से और जो blue है वो green से इस तरह से हमें change करना है देखिए हमारे पास blue के पाश फंदे आ गए हैं एक दो तीन चार पाश तो यह जो फंदा है इसे हमें yellow से बुनना है हम blue को इस तरफ cross करा लेते हैं yellow से बुनने गे और यहां के यह जो दो फंदे हैं यह हमें उठा लेने हैं और अब यहीं से हम वापस मुड़ जाएंगे यहीं से वापस हमें मुड़ना है और इस पर जो फंदा जैसा है वो हमें वैसे ही बुनना है वो हमें नहीं बढ़ाना है नहीं हमें घटाना है वैसे ही बुनते हो हम चले जाएंगे देखे हमने बुन लिया है अब हम मुल्टी तरफ से फिर से शुरू करते हैं पहला फंदा हमें उतार लेना है बाकी फंदों को हम बंते हुआ चले जाएंगे अब हम पहुच गया है इस ब्लू के पास तो अब हमें क्या करना है इधर से हम बंदों को बढ़ाएंगे इसे हमें लेना है ब्लू कलर से यह ब्लू फंदा ले लेंगे और यह हम ग्रीन से ले लेंगे यह हमें लेना है ब्लू से और इस तरह से हम बंदों को चले जाएंगे यानिकि बीच में हमें ब्लू के पांश फंदे ले लेने हैं कि तैञे कि कि अब फिल्व फंडा ये हमें लेना है य।- क्योंकि पहले यल्यो को हमने ब्लू से भुना था अब जो ब्लू है उसे हम susceptible पूनते हो चला जाएंगे ये दो फंदे और जी हमने पहले बुल ले थे वो लेने हैं और अब ये दो फंदे और लेने हैं देखिए यहां से हम जाले में से एक फंदा उठा लेंगे और इन दोनों को एक साथ बुल लेंगे इसे जो हमारा gap है वो हमारा fill हो जाएगा और फिर हम यहीं से वापस को सिलाई को गुमा लेंगे तो इसी तरह से हमें जो blue है वो हमें बढ़ाते वे चले जाना है यह आप देख सकते हैं पहले में इस तरह से बढ़ाते आये थे अब हम इस तरह से चलेंगे तो जो यह हमारा डिजाइन है वो अब इस तरह से बनके तैयार हो जाएगा तो हमारे यह जो पत्ती है वो हमारे बन जाएगी इस तरह से हमारे पत्ती बन जाएगी और हमारे यह जो बहुत सुन्दर सा डिजाइन है बनके तैयार हो जाएगा तो आप ट्राइ किजिए घर में यह बनके बहुत अच्छा लगेगा थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो